हेलो एवरीवन, ऐसे बच्चे जो बिगनर हैं या फिर आपका मैथ्स बहुत कमज़ोर है, ये जो वीडियो होने वाली है ये आप सभी के लिए होने वाली है। इस वीडियो को, इस वीडियो के हर एक वर्ड को बहुत ध्यान से सुनना और उसको अपनी प्रिपरेशन में इंप्लीमेंट करना। मेरा प्रॉमिस है आपको पूरे पूरे सिनारियो में, पूरे इंटरनेट पर आपको इससे बेस्ट स्ट्रेटेजी वीडियो नहीं मिलने वाली जो मैं आपसे को बताने वाला हूं। कम से कम टाइम में भी कैसे प्रिपरेशन करना है, क्या रणनीति आपकी होनी चाहिए, क्या-क्या मैं डिस्कस करूंगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। यहां पर अगर मैं बात करूं सबसे पहले किस टाइप के क्वेश्चंस का नेचर होता है, ये मैं डिस्कस करूंगा। पॉइंट आपको डिस्कस कर देता हूं। दूसरा, कितने घंटे आपको पढ़ना है। तीसरा है कितने चैप्टर आपके लिए आईएमपी होने वाले हैं। और चौथा है आपके पास कौन सी बुक आपको रेफर करना है जिससे आपका जो सिलेक्शन है वो कम टाइम में हो पाए। यहां पर अगर मैं बात करूं सबसे पहले फॉर बिगनर के लिए, या फिर ऐसे बच्चे जो ये समझते हैं कि मेरा मैथ्स बहुत कमजोर है, मैं नहीं कर पाऊंगा या मैं इतने कम टाइम में कैसे करूंगा, तो यहां पर मैं सबसे पहले सिलेबस कैसे कंप्लीट करना है उस पर मैं डिस्कस करूंगा। प्रैक्टिस इन लेस टाइम, कम से कम टाइम में कैसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। दूसरा, वेटेज क्या है, क्या रहा प्रीवियस ईयर का ट्रेंड, किन चैप्टर्स को आईएमपी बनना है, किन चैप्टर्स को पहले लगाना है या किस टाइप को उन चैप्टर के अंदर पहले अटेम्प्ट करना है। तीसरा, बुक्स और कोर्स जरूरी है क्या, किन बुक्स को फॉलो करेंगे या कोर्स फॉलो करना है तो किस कोर्स को सर मैं परचेस करूं। तीसरा आपका चौथा होगा सीक्वेंस, क्या सीक्वेंस फॉलो करें चैप्टर में जिससे हमारे मार्क्स जो हैं वो ज्यादा आए सब्जेक्ट में, मैथमेटिक्स में। तीसरा चौथा है आपका कैलकुलेशन। अच्छा, लास्ट में मैं आपको कैलकुलेशन में एक चैलेंज भी देने वाला हूं और उस चैलेंज को आपको एक्सेप्ट करना है और मुझे आने वाले दो महीने बाद, कुछ टाइम बाद जरूर इस वीडियो पर मैसेज करना है, आपको बताना है कि सर वो चैलेंज एक्सेप्ट करने के बाद आप में कितना चेंज आया। चलिए सबसे पहले मैं आपसे बात कर लेता हूं कि क्वेश्चन का जो पैटर्न है, वेटेज है, वो किस टाइप से रहा है। एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चन का पर शिफ्ट मैंने यहां पर वेटेज आपके साथ डिस्कस किया है और इस वेटेज को आप एक बार चेक कर सकते हैं। यहां पर हर एक चैप्टर को मैंने 2023 का टीयर वन के जो भी आपके शिफ्ट हैं, 40 शिफ्ट, उनका वेटेज मैंने चैप्टर वाइज आपको दिखाया है। ये ग्रीन जो मैंने मार्क किया, इन चैप्टर्स का मीनिंग आप ये समझेंगे कि इन चैप्टर्स को मुझे पहले ही कंप्लीट कर लेना है। तीसरा, यहां पर 2022 का भी आप रेफरेंस लेकर अपनी स्ट्रेटेजी को चेक कर सकते हैं कि किन चैप्टर को आपको पहले पिकअप करना है। तो अब ये वीडियो जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम आप पर सर्च करेंगे examwitharihant तो आपको वहां पर ये पीडीएफ मिल जाएगी। इस पीडीएफ को आप एक बार रीड कर लेना। इस पीडीएफ का जो है वो आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं यहां पर आपसे बात करता हूं कि ये सारी चीजें अगर आपको क्लियर हो गई हैं तो यहां पर देखो कहानी क्या है, कहानी समझना। अगर आपको मैथमेटिक्स में, मैथ्स में आपको ये बिल्कुल मानकर चलना है कि आपको बी द बेस्ट बनना है। बी द बेस्ट बनने का मतलब मेरा समझना, आपको रामानुज बनने का काम नहीं करना है, आपको वो वाला काम करना है जहां से आपके मार्क्स बनने लग जाएं। यही मैं कहना चाह रहा हूं कि वेटेज को पहले एनालिसिस कर लीजिए, वेटेज से समझ में आएगा किन चैप्टर को आप वन बाय वन पिकअप करने वाले हैं। दूसरा अगर मैं बात करूं तो यहां पर हमारे लिए प्रिपरेशन के लिए क्या बेस्ट होने वाला है, तो सबसे पहले मैं आपसे एक बोलूंगा कि आप यूट्यूब का एक तरीका ले सकते हैं। यूट्यूब पर आपको जिसकी भी क्लासेस बेहतरीन लगती हैं उन क्लासेस को आप देखकर भी अपनी तैयारी कर सकते हैं, लेकिन उनके नोट्स आपको बना लेना है। जैसे मैं कहूं आपको examwitharihant पर आप मेरी पाथ फाइंडर सीरीज को भी फॉलो कर सकते हैं। दूसरा आती है बात कि सर मैं प्रैक्टिस कहां से करूंगा, ये जो चैप्टर्स मिल गए मुझे, मैं प्रैक्टिस कहां से करना है। तो मेरा आपसे एक बट कहना है हमेशा, आपको पीवाईक्यू ही अटेम्प्ट करना है जो कि होंगे 80%। किसी भी चैप्टर के आपको 80% पीवाईक्यू करना है, जो कि मैंने आपसे वेटेज में डिस्कस किया है, चाहे बिगिनर हो चाहे मैथ्स आपकी कमजोर हो, पीवाईक्यू अटेम्प्ट करना है 80%। अब ये पीवाईक्यू एक साथ मुझे कहां पर मिलने वाले हैं, और अगर आप, मैं आपसे सेकंड वाली बात बोलूंगा, अगर आप पीवाईक्यू के अलावा मॉक भी अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपका ये 80% से जो सेम पैटर्न पर क्वेश्चन बन रहे हैं उन पैटर्न को आपको अटेम्प्ट करना है। Like suppose that LCM HCF में अगर आपके टाइप बन के दस क्वेश्चन पूछे गए या आठ क्वेश्चन पूछे गए हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा कि टाइप बन के मुझे ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। ये वाली बात क्लियर है। तीसरा चौथा तीसरा पॉइंट होता है यहां पर एडिशन प्रैक्टिस आपको रेगुलर बेस पर करना है। क्या मीनिंग है एडिशन प्रैक्टिस का? जैसे कि मैं आपके सामने नंबर बोलता हूं, यहां 71, 53, 68 ये नंबर है। आपको एक अपना रैंडम कॉलम बना लेना है। मैं ये सजेस्ट नहीं करूंगा कि मैं बना कर दूंगा, आप बना लीजिए। यहां पर आप एक कॉलम बनाएंगे, मान लीजिए 11 है, यहां पर 23 है, यहां पर आपका 65 है। आपको रैंडम ऐड करना है। 71 प्लस 11 क्या हो जाएगा, 82 हो जाएगा। 71 प्लस यहां पर करेंगे तो ये 94 होगा। 1 प्लस 6 क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। 7 और 6 क्या हो जाएगा, 13 हो जाएगा। इस तरीके से आपको रैंडम डेली के डेली 10 मिनट आपको डेली प्रैक्टिस करनी है, आप में बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट होने वाला है। अब यहां पर बात आती है कि अब मुझे सर मिक्स्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस कहां से मिलेगी, तो मिक्स्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए आप examwitharihant ऐप को फॉलो कर सकते हैं। examwitharihant ऐप पर आपको बिल्कुल कंप्लीट, बिल्कुल कॉम्प्रहेंसिव वे में आपको पूरा का पूरा कंटेंट मिलने वाला है। आपको एग्जाम्स को लेकर SSC CGL 2024 के लिए आपको एक एक वैरायटी का क्वेश्चन मिलेगा, किन चैप्टर्स के ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं उनका ज्यादा क्वेश्चन आपको मिलेगा। और अगर आप मॉक लगाना चाहते हैं तो मैं ये कह सकता हूं पूरे इंटरनेट पर, पूरी ऐप के वर्ल्ड में कि examwitharihant पर आपको उसी वैरायटी के क्वेश्चन जो हैं वो मॉक में देखने को मिलने वाले हैं। मैं डिस्कस करूंगा आपसे यहां पर बुक्स और सर नोट्स क्या होने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको अपने ही नोट्स बनाना तैयार करना है। अब इन नोट्स को बनाने का टाइम सर मेरे पास कम है, ये डाउट आ गया कि सर मैं नोट्स बनाऊं कि मैं पहले पढ़ूं। तो एक चैप्टर के किसी भी चैप्टर को अगर आप कंपाइल कर रहे हैं तो उसका 80% आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है।
और वो कौन सा होगा आपको पीवाईक्यू। ये प्रॉमिस अगर आप अपने आप से कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप कम समय में बिगिनर हो, चाहे मैथ्स आपकी कमजोर हो, आप बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट फील करने वाले हैं। तो क्या हमारा प्लान होगा, किस टाइप से बुक्स को हमें फॉलो करना है, तो मैं आपको एक रेफरेंस बुक देने वाला हूं। प्रैक्टिस आपको 3 से 4 बार करना है, प्रैक्टिस आपको 3 से 4 बार करनी है, बिना प्रैक्टिस के काम नहीं बनेगा। अब आती है बात यहां पर कि भाई प्रैक्टिस, यहां पर इस बट को ध्यान से समझना। मैंने क्या कहा, आपको वो स्टूडेंट नहीं बनना है जो ट्रिक वाला हो। मेरी ये वीडियो आपको उन बच्चों के लिए होने वाली है जो सिलेक्शन के लिए बिल्कुल सीरियस हैं। तो ट्रिक से काम नहीं होगा, प्रैक्टिस से आएंगे आपके मार्क्स। प्रैक्टिस से अगर मार्क्स आते हैं तो आप अंक गणित की, आपकी मैथमेटिक्स की तैयारी के लिए परीक्षाओं का पीवाईक्यू जो कि मैंने आपसे बोला है 80% आपको अटेम्प्ट करना है। इस 80% के लिए आप ये 4 रेफरेंस बुक फॉलो कर सकते हैं और मैं वादा करता हूं आपसे पूरे के पूरे बुक के वर्ल्ड में इन 4 बुक से अगर आप तैयारी करते हैं तो आप कम समय में इतना बेहतर स्कोर कर सकते हैं जो आपने सोचा है अपने ड्रीम को लेकर। जैसे कि यहां पर आपको एक अंक गणित मिलेगी, इसका हिंदी और इंग्लिश एडिशन आपको मिलने वाला है। सबसे मजेदार बात इनमें क्या होने वाली है, इस बुक के अंदर आपको 2024 के बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चन देखने मिलने वाले हैं। और ये आप भी जानते हैं कि अपडेटेड क्वेश्चन के मामले में ऐसी कोई भी बुक नहीं है जहां पर 2024 के क्वेश्चन अपडेटेड मिलते हैं। इन बुक्स के अलावा आप अगर यहां पर फास्ट ट्रैक वस्तु अंक गणित को अध्ययन करते हैं जहां पर आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, वो भी प्रैक्टिस के लिए मिलने वाले हैं। और इन प्रैक्टिस के क्वेश्चन में आपको पीवाईक्यू जो मिला है, अब पीवाईक्यू तो लगा लिए सर, मैंने इतना पीवाईक्यू लगाया, अब मैं प्रैक्टिस कहां से करूं, मुझे और प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि हर चैप्टर की आपको 3 से 4 बार प्रैक्टिस करनी है। तो इनके सेम पैटर्न के सवाल आपको इन बुक्स के अंदर मिलने वाले हैं, इनको आप फॉलो कर सकते हैं। तो अब देखिएगा, मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि एक्चुअल में पैटर्न क्या है। तो आप देखिए, सबसे पहले जैसे कि आपने नंबर सिस्टम चैप्टर को उठाया, नंबर सिस्टम चैप्टर के अंदर आपको इन बुक्स के अंदर ऐसा थ्योरी का पैटर्न मिलेगा। अब थ्योरी के पैटर्न के बाद में आपको यहां पर जो ये बॉक्स मिल रहा है, इस बॉक्स को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि क्वेश्चन आपके यहीं से बनने वाले हैं। यहां से अगर आप देखते हैं, सबसे पहले महत्वपूर्ण तथ्य है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, इन पॉइंट को अगर आप कवर करते हैं तो आपका क्वेश्चन यहीं से बनना स्टार्ट हो जाएगा। इन चैप्टर को बिल्कुल स्किप नहीं करना। तो ऐसा कौन सा बुक था, तो मैंने आपके सामने बुक डिस्कस किया। जैसे कि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि n square n plus one square के बीच में नंबर ऑफ इंटीजर क्या होते हैं। तो इतने बेहतरीन तरीके से यहां पर आपको बताया गया है जो कि आपके टाइम को कम करेगा। लेस टाइम में आप ज्यादा से ज्यादा चीजें क्या करने वाले हैं, गेन करने वाले हैं। दूसरा अगला पॉइंट, जैसे मैंने आपसे कहा नोट्स आपको मिल गए, अब आपके पास सारे के सारे नोट्स हैं। आप इन बुक्स के हर एक लाइन को अपने मार्कर से अंडरलाइन करेंगे, अलग-अलग कलर से अंडरलाइन करेंगे कि सर ये इंफॉर्मेशन मुझे मिल गई है। अब क्वेश्चन की वैरायटी क्या होनी है, जैसे कि मैं वैरायटी की अगर मैं बात करूं आपसे, अलग-अलग वैरायटी जो होगी, वो यहां पर आपको जो वैरायटी मिलनी है वो इस टाइप से आपको दिखाई देगी। देखिएगा हर एक टॉपिक को क्लियरली बताया गया है, जैसे कि यहां पर डिविजिबिलिटी के सवाल सबसे ज्यादा, अब मैं बता देता हूं नंबर सिस्टम में सीजीएल के अंदर डिविजिबिलिटी से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया, मतलब 60% क्वेश्चन जो है वो डिविजिबिलिटी से पूछा गया। तो मतलब आपको अब डिविजिबिलिटी के क्वेश्चन यहां पर मिलने वाले हैं। जैसा कि आप दिखाऊंगा, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पर आपको लेकर चलता हूं। अब आप यहां पर देखिएगा, सबसे पहले अगर मैं आपसे क्वेश्चन की बात करता हूं, ये देखेंगे आप एसएससी सीजीएल टीयर 1 2022 का क्वेश्चन था। यहां पर पूछा गया कौन यहां पर को प्राइम का जो है पेयर बनने वाला है। अब इस वैरायटी के क्वेश्चन आपको आगे भी मिलने वाले हैं। वैरायटी में कवर क्या हो रहा है, आपके डिफरेंट एग्जाम्स के क्वेश्चन है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं सर मुझे सीजीएल की अटेम्प्ट करना है, तो आपको फिर नंबर ऑफ क्वेश्चन जैसे देखेंगे आप एसएससी सीजीएल टीयर 1 2023 का क्वेश्चन, मैंने क्या कहा था 2024 तक अपडेटेड क्वेश्चन आपको कहां पर मिल रहा है, एकमात्र पूरे के पूरे ऑनलाइन एजुकेशन के अंदर एक बुक है जो कि है आपकी टेस्ट ऑफ अर्थमेटिक, इसको लगा सकते हैं आप। प्रैक्टिस की बुक भी बताऊंगा मैं आपको, प्रैक्टिस किस बुक से करना है। ये पूरा का पूरा पैटर्न है, आप एक बार देख सकते हैं। ये सैंपल पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम पर फॉरवर्ड कर दूंगा, इसको भी आप एक बार चेक कर सकते हैं। अगर आपको इस रोड मैप को आप लेकर चलो, डेफिनेटली आप बिल्कुल, मेरा श्योरिटी है कि आप सक्सेस होने वाले हैं। अब देखिए यहां पर आप आपको मिक्स्ड क्वेश्चन कैसे मिलेंगे। पूरा चैप्टर पढ़ा आपने, पूरे चैप्टर का कॉन्सेप्ट तैयार हो गया, उसके बनने वाले पीवाईक्यू आपने अटेम्प्ट किए। अब फिर आपको मिक्स्ड क्वेश्चन भी तो लगाने। अब मिक्स्ड क्वेश्चन के लिए आप क्या करोगे, या तो कोई दूसरे सोर्सेस फॉलो करोगे या फिर सर्च करते करते अपना टाइम किल कर दोगे, जबकि हमारे पास हमें पता है टाइम बिल्कुल भी नहीं है। तो फिर क्या करेंगे, आप देखेंगे यहां पर एसएससी सीजीएल टीयर 1 2023 का 11 डिजिट का जो नंबर है एग्जैक्ट बिल्कुल क्वेश्चन वो यहां दिख रहा है। अब इससे अपर लेवल क्या मिला मुझे, एसएससी सीपीओ 2022 का क्वेश्चन मिल गया। फिर देखेंगे हम एसएससी सीजीएल टीयर 2 का। अच्छा, फिर अच्छी बात क्या होगी, अच्छी बात यह रहने वाली है बच्चों, मैं क्यों इस बुक को आपको सजेस्ट कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर आपको SSC CGL tier 2 mains examination का भी आपको पूरा का पूरा कवर यहां पर हो रहा है आपका सिलेबस। और आप ये जानते हैं कि प्री के साथ अकेली प्री की तैयारी नहीं होगी, आपको मेंस भी लेकर चलना होगा, क्योंकि मेरी ये वीडियो आप लोगों के लिए स्ट्रेटेजी वीडियो उन बच्चों के लिए जिनको इसी बार सिलेक्शन लेना है। बहुत कंसाइज वे में, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव वे में मैंने ये तैयार किया आप लोगों के लिए। अब देखिए इन बुक्स को अगर आप रीड करते हैं तो डेफिनेटली आप श्योर सक्सेस होंगे। यहां पर हम बात करें अर्थमेटिक के अंदर जो सीक्वेंस मैंने फॉलो करना है आपको, मैंने कहा था सीक्वेंस क्या फॉलो करो, आपको ये सीक्वेंस फॉलो करना है अर्थमेटिक के अंदर और ये एडवांस के अंदर। ये पीडीएफ आपका पूरा का पूरा मैं टेलीग्राम पर असाइन करने वाला हूं, इसको आप देख सकते हैं। अगला पॉइंट क्या है, आप Maths को डेली के डेली 3 टू 4 आवर स्टडी करने वाले हैं। 3 टू 4 आवर में सबसे पहले वीक 1 में आप जो मैंने आपको रेफरेंस बुक दी है उनसे आप ज्योमेट्री अटेम्प्ट करेंगे, फिर मेंसुरेशन करेंगे। अब आपको एक ही बुक के अंदर सारा का सारा कंटेंट स्टार्ट हो गया। जैसे कि सबसे पहले आपको डाउट आया कि सर थ्योरी कहां पर मिलेंगे, क्या मैं इसके लिए बहुत सारी वीडियो देखूं, मुझे कैसे चलेगा पता कौन दी बेस्ट है, कौन बेस्ट पढ़ा रहा है। नहीं, मैंने कहा आप इसको फॉलो करो, थ्योरी यहां से रीड करेंगे। थ्योरी पढ़ने के बाद उसके जो टाइप वाइज क्वेश्चन है उन टाइप वाइज क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करेंगे।
अब टाइप वाइज क्वेश्चन का मतलब ये नहीं होता कि आप कोई भी क्वेश्चन लगाने लग गए। टाइप वाइज क्वेश्चन में भी आपको सिर्फ और सिर्फ क्या अटेम्प्ट करना है, पीवाईक्यू अटेम्प्ट करना है। पीवाईक्यू अटेम्प्ट कर लिए, अब आपको 80% क्वेश्चन फिर अटेम्प्ट करना है जो कि आपके होंगे एक्सरसाइज में। एक्सरसाइज कितनी बार हो गया आपका रिवीजन, अब चैप्टर का 3 बार रिवीजन हो गया। एक्सरसाइज में जब आप देखेंगे तो आपको मिक्स्ड क्वेश्चन मिलेंगे। जिन चैप्टर का वेटेज ज्यादा है वहां पर आपको मिक्स्ड क्वेश्चन मिलेंगे, उन मिक्स्ड क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करेंगे। तो आपने, मैंने कहा कितनी बार प्रैक्टिस की, आपने टोटल 4 टाइम यहां पर प्रैक्टिस अपनी कंप्लीट कर ली है। इसके अलावा ये पूरा फॉर्मेट आपको मिलेगा। फिर वही वाली बात आती है, यहां पर इन रेफरेंस बुक को फॉलो कर कर आप डेफिनेटली अपनी सफलता को अचीव कर सकते हैं। और कम टाइम में, चाहे बिगनर हो और चाहे आप मैथ्स में कमजोर फील करते हैं, तो चैलेंज मेरा आपसे, मैंने बोला था कि मैं लास्ट में एक चैलेंज आपको देने वाला हूं, और जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचेगी तो इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर कर आप मुझे 2 मंथ बाद जरूर बताइएगा, और एग्जामिनेशन में जाने के बाद, एग्जामिनेशन से निकलने के बाद आप जरूर मुझे बताइएगा। और यहां पर आप मेल भी कर सकते हैं और आप मुझे इन्फॉर्म करेंगे कि सर इसको पढ़ने के बाद कितना ज्यादा आपको इंप्रूवमेंट देखने को अपने आप में मिला हुआ है। तो ये है हमारा पूरा डिटेल प्लान जो कि आपको वन बाय वन करके क्या करना है, फॉलो करना है। इसके अलावा अब आ जाती है बात कि सर प्रैक्टिस किस मोड में करनी है। तो प्रैक्टिस के लिए आप एक फॉलो और ये कर सकते हैं कि आपको जो रेफरेंस बुक फॉलो करनी होती है, जैसे कि मैं बात करूं यहां पर, देखिएगा ये जो रेफरेंस बुक होगा आपके पास प्रैक्टिस के लिए मैं बात कर रहा हूं। अब प्रैक्टिस के लिए आप इन बुक्स के साथ जाएंगे, जैसे यहां पर आपके पास एक सिंपल फॉर्मेट में आपको total 39 solve paper. Sir solve paper की शिफ्ट कहां मिलेगी? अब पेपर तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन इनका सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन वो जो आपका एग्जाम अप्रोच हो, एग्जाम अप्रोच होना चाहिए। तो एग्जाम अप्रोच में यहां पर आपको मिलेंगी स्पीडी मेथड। स्पीडी मेथड क्या होंगी? ऐसी मेथड होंगी जो आपकी स्पीड को मेंटेन करेंगी, क्योंकि भाई एग्जाम्स के लिए टाइम मैनेजमेंट भी तो करना है। तो आपको कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए गाइड होगी। 39 सॉल्व पेपर आपने अटेम्प्ट कर ली, अब और प्रैक्टिस कैसे करना है? तो प्रैक्टिस का सारा का सारा एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको जब अवेलेबल होगा, जैसे कि यहां पर 25 प्रैक्टिस सेट, ये 25 प्रैक्टिस सेट अकेले प्रैक्टिस सेट नहीं है, जैसा क्वेश्चन का वैरायटी कवर किया गया उसी पैटर्न पर बेस्ड आपको 25 प्रैक्टिस सेट मिलने वाले हैं, जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। अब आप यहां पर देख सकते हैं, जैसे कि मैं आपसे डिस्कस करूंगा, मैं आपको इसके सॉल्यूशन की तरफ लेकर चलता हूं, और आप सॉल्यूशन देखेंगे तो कंप्लीट आपको बिल्कुल अपडेटेड सॉल्यूशन यहां देखने मिल रहा है। बिल्कुल अपडेटेड सॉल्यूशन है, एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन किया गया है, ये नहीं कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन को जो स्पीड में छोड़ दिया गया। मैं दिखाना क्या चाह रहा हूं, मैं आपको ये स्पीडी मेथड दिखाना चाह रहा हूं। सबसे पहले आप बिगिनर हैं तो आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में यहां से आएगा, लेकिन जब आपकी मैथ्स में आप कमजोर फील कर रहे हैं, आपको टाइम मैनेजमेंट करना होगा, तो आपकी हेल्प कौन करने वाली है, स्पीडी मेथड हेल्प करने वाली है। तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए थी। उम्मीद करता हूं आपको पूरा का पूरा स्ट्रेटेजी वीडियो समझ में आया होगा और आपने एक एक वर्ड को सुना होगा और मेरे चैलेंज को भी एक्सेप्ट कर लिया होगा। सभी अपनी प्रिपरेशन में लग जाइएगा और खूब सारी मेहनत कीजिएगा। और इन बुक्स को अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो exam with arihant ऐप या फिर आप वेबसाइट पर जाकर भी examwitharihant को डॉट कॉम क्लिक कर कर भी यहां से ऑर्डर कर सकते हैं या अपने ऑफलाइन स्टोर से भी आप परचेस कर सकते हैं। बेस्ट ऑफ लक मेरे दोस्तों, मेरे एस्पिरेंट। Thank you.